हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? आज मैं आपके लिए मटर पनीर की सब्ज़ी लेके आई हूँ। इसे बनाना एकदम आसान है और झटपट हम इसे बना सकते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। ये मैंने ले लिया है चार पाँच लहसुन, मिर्ची, अदरक। ये देखिए, छील लिया है लहसुन को और तीन टमाटर, दो प्याज। ये खड़े मसाले हमने ले लिए हैं। फ्रेश हरा मटर ले लिया है। ये है धनिया पत्ती और 250 ग्राम हमने पनीर ले ली है। अब हम इसको स्लाइस में काट लेंगे इस तरीके से। ये देखिए, साइज़ अपने अकॉर्डिंग काट सकते हैं, छोटा बड़ा, पर इस इतना काफ़ी है पनीर के लिए। इसी तरीके से पनीर को काट लिए हैं हमने। अब एक पैन लेंगे, उसमें दो बड़े चम्मच लगभग तेल डालेंगे। अब इसमें पनीर डाल के थोड़ा सा तेल जैसे ही गर्म होगा हल्का, तो पनीर इसमें डाल के थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। हल्का ब्राउन होने तक हम इसे फ्राई कर लेंगे अच्छे से। फ्राई करने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है और पनीर एकदम सॉफ्ट हो जाती है, इसलिए अच्छे से फ्राई कर लेंगे इसको। ये देखिए, हमारा पनीर गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसको निकाल लेंगे। इसी तरीके से पूरे पनीर हम निकाल के रख लिए छान के। ये देखिए, एकदम सॉफ्ट हो चुका है। इस तरीके से बनाने से पनीर बहुत ही बहुत ही अच्छी बनती है। अब जितने भी खड़े मसाले हैं मैं सभी को डाल के उसी कढ़ाई में गोल्डन ब्राउन होने तक पका लूँगी। ये देखिए, इसी तरीके से आप भी एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा। कम समय में एकदम आसानी से बन सकती है पनीर की सब्ज़ी। ये देखिए, प्याज अलग हो रही है, मतलब थोड़ी-थोड़ी हमारी प्याज पक चुकी है। अब इसके बाद हम टमाटर ऐड करेंगे। अब उसको भी अच्छे से पका लेंगे, गोल्डन ब्राउन होने तक ही पकाएंगे। थोड़ी देर के लिए ढक दे रहे हैं। ये देखिए, इसका थोड़ा सा पानी और जलेगा, उसके बाद हम इसको छान लेंगे। ये देखिए, अब हम इसको निकाल ले रहे हैं। सभी मसाले थोड़ी देर ठंडा कर लेंगे, उसके बाद मिक्सर जार में डाल के उसको पीस लेंगे। ठंडा होने के बाद ही पीसेंगे। ये देखिए, हमारे मसाले बनके तैयार हो चुके हैं पनीर के।
ये देखिए, अब हम खड़े मसाले जितने हैं उन सभी को डाल के पका लेंगे थोड़ी देर के लिए। ये देखिए, हमारे मसाले पक चुके हैं। अब ये जो तैयार किए थे पेस्ट, अब इसको भी उसी में डाल के अच्छे से पका लेंगे। मसाले को अच्छे से पकाने से टेस्ट बहुत अच्छा आता है, इसलिए एकदम अच्छे से इसको पका लेंगे। ये देखिए, उसको भी थोड़ा इसी तरीके से चलाते हुए अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक इसको भी पका लेंगे। ज़्यादा देर तक पकाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम पहले भी इसको अच्छे से पका चुके हैं। जैसे ही ऑयल छोड़ने लगेगा तो हमारा मसाला बनके तैयार हो चुका है। थोड़ी देर अभी और पकाएंगे। अब हम मसाला ऐड करेंगे। एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लगभग चाट मसाला पाउडर, स्वादानुसार नमक। अब इन सभी मसालों को अच्छे से मिला के पका लेंगे। ये देखिए, कलर देखिए चेंज हो रहा है हमारे सभी मसालों का, और लगभग ऑयल भी छोड़ दिया है। ये देखिए, किनारे किनारे ऑयल पूरा दिख रहा है। ये पनीर का मसाला लगभग बन के तैयार हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे हरा मटर। ये है ताज़ा हरा मटर। अब इसको अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। अब इस मटर को भी हम अच्छे से पका लेंगे मसालों के साथ। इस तरीके से पकाने से टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। ये देखिए, ऐसे ही पका लेंगे। हमारा कलर एकदम चेंज हो चुका है। हम अब इसमें ऐड करेंगे पनीर, जो हमने फ्राई करके रखी थी। अब डाल के पनीर को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे सभी मसालों में। और थोड़ी देर ऐसे ही पकाएंगे, मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे। ये देखिए, हमारी पनीर का कलर कितना अच्छा आया है। तो फ्रेंड, आप भी एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा, घर के मसालों में आसानी से बन जाएगा। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा ग्लास पानी लगभग। अब हम इसको ढक के थोड़ी देर के लिए, पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे। ये देखिए, ये हमारी पनीर बनके तैयार हो चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा बटर। ये देखिए, अब हम इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि टेस्ट उतना अच्छा नहीं आएगा, थोड़ा सा ही डालेंगे।
ये देखिए, अब हम इसको अच्छे से मिला लेंगे। देखिए फ्रेंड, कम समय में कम सामग्री से एकदम आसानी से पनीर की सब्ज़ी बन के तैयार हो चुकी है। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। अब हम इसमें ऐड करेंगे हरा धनिया, ताज़ा फ्रेश हरा धनिया हम इसमें डाल देंगे। हमारी मटर पनीर की सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। तो हम इसमें एक कटोरी में निकाल लेते हैं। ये देखिए, लाजवाब मटर पनीर की सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। तो फ्रेंड, आप भी इस ट्रिक से एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। कम समय में कम सामग्री से आसानी से बन जाती है और झटपट पनीर की सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। ये देखिए गर्मा गर्म मटर पनीर की सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। तो फ्रेंड, कैसी लगी हमारी मटर पनीर की सब्ज़ी? आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट में बताइएगा। और अगर हमारे चैनल में आप नए हैं तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिए ताकि मैं आपके लिए नई नई रेसिपी लेके आती रहूँ और हर रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट रेसिपी के साथ।